नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। रिसेंटली नितिन गडकरी ने एक अपने रैली को संबोधन करते हुए कहा कि अगर भारत में फ्लेक्सी फ्यूल आ जाए तो कहीं ना कहीं जो है पेट्रोल की कीमत में कमी आ जाएगी। जून 2022 से हम जो है पेट्रोल में 10% एथेनॉल मिला रहे हैं, लेकिन अब जो है बात आ रही है फ्लेक्सी इंजन की। तो सबसे पहले हमें समझना होगा कि फ्लेक्सी इंजन क्या होता है। तो ये वो इंजन होते हैं जो पूरी तरह से पेट्रोल ईंधन पर चल सकते हैं, पूरी तरह से बायो एथेनॉल पर भी चल सकते हैं या फिर दोनों के मिश्रण पर चल सकते हैं। वर्तमान में भारत में फ्लेक्स फ्यूल इंजन वाली गाड़ियां नहीं बिकती है, लेकिन बहुत जल्द जो है भारत की मार्केट में फ्लेक्स फ्यूल इंजन वाली गाड़ी आ जाएगी, क्योंकि अगले महीने नितिन गडकरी टोयोटा की कंपनी की गाड़ी जो है लॉन्च करेंगे फ्लेक्स फ्यूल इंजन वाली। इसी के साथ सवाल ये आता है कि फ्लेक्स फ्यूल बनता कैसे है। तो दोनों ईंधन से को मिलकर तैयार किए गए फ्यूल को फ्लेक्स फ्यूल कहते हैं। यानी जैसे पेट्रोल में एथेनॉल या मेथनॉल मिलाने पर जो मिश्रण तैयार होगा उसे फ्लेक्स फ्यूल कहा जाएगा। अब सवाल ये आता है कि हमें इसका फ़ायदा क्या। तो यह एथेनॉल की विदेशी तेल खरीदने का एक अच्छा विकल्प बनाता है, साथ में किसानों की उच्च आय प्राप्त करने में भी मदद करता है, जिससे वाता इसके साथ ही प्रदूषणकारी जीवाश्म ईंधन के प्रयोग को कम किया जा सकता है, जिसके वर्तमान वातावरण में हानिकारक उत्सर्जन की कमी होगी।